नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel A2Z Speed News में। दोस्तों, भारत ने न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 series में जीत हासिल कर ली है। 5 मैचों की T20 series में भारत की टीम 3-0 से आगे हो गई है। इस मैच में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 5 विकेट के नुकसान पर 179 रनों का स्कोर बनाया था। इसमें भारत की टीम की तरफ से रोहित शर्मा ने सबसे ज़्यादा 65 रनों का योगदान दिया। इसके जवाब में न्यूजीलैंड ने भी 20 ओवर की समाप्ति पर 179 रन बना लिए। इसके बाद सुपर ओवर में न्यूजीलैंड ने 6 गेंदों में 17 रन बनाए। इसके जवाब में भारत ने रोहित शर्मा के ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के दम पर मैच को जीत लिया। इस मैच में हार के बाद न्यूजीलैंड के कप्तान Kane Williamson ने अपनी टीम के प्रदर्शन से काफ़ी नाराज दिखे। विलियमसन ने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन सेरेमनी में कहा, सुपर ओवर हमारे लिए बहुत ही सफल नहीं रहा है और इसलिए हमें नियमित समय में इसे जीतने के लिए थोड़ा बेहतर होना चाहिए। भारत ने फिर से मुश्किल स्थिति में अपना अनुभव दिखाया। यह हमारे लिए एक महत्वपूर्ण अनुभव है जिससे हमें आगे बढ़ सकते हैं। इस मैच में शानदार शुरुआत करने के बाद हमने अच्छी गेंदबाजी की, विलियमसन ने आगे कहा। आखिर में जीत के करीब आकर मैच को गंवाना प्रयास काफ़ी निराशाजनक रहा। विलियमसन ने आगे कहा, आखिरी में जीत के करीब आकर मैच को गंवाना प्रयास काफ़ी निराशाजनक रहा। हमें क्रीज के बीच कुछ समय बिताना और साझेदारी की जरूरत थी। अंत में फिनिशिंग लाइन को पार नहीं करना निराशाजनक था। यह छोटे मार्जिन का खेल है। आगे विलियमसन ने कहा, भारतीय टीम एक मजबूत टीम है। भारतीय टीम में एक से एक बढ़कर धुरंधर बल्लेबाज मौजूद है। इस मैच में रोहित शर्मा ने शानदार बल्लेबाजी की, इसके वजह से भारतीय टीम को जीत मिली। दोस्तों, भारत की इस शानदार जीत के बारे में आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद। जय हिंद।